क्या आप भी इंटरनेट पर hair growth remedies ढूंढ रहे हैं? सालों से जो हेयर लेंथ अटकी हुई है उसको बढ़ाने की फिराक में है? क्या आपको बहुत सिवियर hair fall हो रहा है और आप बहुत सारे नुस्खे ट्राई कर चुके हैं लेकिन कोई असर नहीं पड़ रहा है? तो आज के वीडियो एक चैलेंज है मेरी तरफ से अपने परिवार के लिए कि पहले एप्लीकेशन में ही आपका hair fall सबसाइड हो जाएगा। जी हाँ, टेक दिस चैलेंज और ट्राई करके देखिए। आपके अंदर कोई इंटरनल डेफिशिएंसी नहीं होनी चाहिए और आपके अंदर कोई भी इंटरनल क्रॉनिक डिजीज नहीं होना चाहिए। तो आई प्रॉमिस यू कि आपका hair fall पहले एप्लीकेशन में ही सबसाइड हो जाएगा। आपको दिखेगा विजिबली कि अरे आज तो एक भी बाल नहीं गिरा धोते हुए। जी हाँ, ये डेफिनेटली होगा, लेकिन आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा किस अवधि तक करना है ये समझना पड़ेगा, और उसके बाद आप मुझे चैलेंज कीजिए, इस वीडियो को चैलेंज कीजिए एंड I am pretty sure कि कमेंट सेक्शन भरने वाला है कि भाई वाह, हमारा तो hair fall पहली बार में ही रुक गया। सो एवरीबडी बैकअप, जल्दी से रेडी हो जाइए, देखिए क्या करना है, कैसे करना है and have the best of results for yourself. Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna। बेहतरीन डीआईवाई रेमेडीज हफ्ते में तीन दिन मैं यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर करने के लिए आती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके वो काफ़ी खुश हैं। अगर आप hair care, स्किन केयर और हेल्थ केयर से रिलेटेड कुछ बहुत ही सिंपल से डीआईवाईज अपने लिए जानना चाहते हैं, उनके एक्सप्लेनेशन सुनना चाहते हैं, तो ये बहुत ही खूबसूरत सा डेस्टिनेशन है। इस परिवार का हिस्सा बनिए और भी बहुत सारी चीज़ों का लुत्फ यहाँ पर आप उठा सकते हैं। धीरे धीरे चैनल को एक्सप्लोर कीजिए and have the best of results for yourself. Channel का हिस्सा बनने के लिए बहुत ही सिंपल से स्टेप्स हैं। नीचे एक लाल रंग का बटन है, उसे आप क्लिक कर दीजिए। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगे और आप यहाँ पर टाइमली आ पाएंगे। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक टू स्टेप प्रोसेस जो कि बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से आप प्रिपेयर करेंगे एंड बिलीव मी पहले एप्लीकेशन में ही आपको दिख जाएगा कि आपका hair fall सबसाइड हो रहा है। hair growth आपको इमीडिएट रिजल्ट्स नहीं दिखेंगे, लेकिन जब आपके बालों पर ये काम होना स्टार्ट होगा तो ग्रेजुअली आपको दिखेगा कि जो आपकी स्टैग्नेंट hair growth है, जो रुक चुकी है, वो बहुत ब्यूटीफुली बढ़ रही है और आपको जो हेयर लेंथ आप चाहते हैं वो धीरे धीरे अचीव हो रही है। सबसे पहली चीज़ इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए, इस टू स्टेप प्रोसेस को करने के लिए जो आपको चाहिए वो है फेनुग्रीक सीड्स। ये जो प्रोसेस है इसको करने के लिए आपको एक रात पहले, यानी कि एक दिन पहले रात को fenugreek सीड्स भिगाने हैं। अप्रॉक्सीमेटली एक बड़ा चम्मच आप मेथी दाना के बीज ले लेंगे और इसको अच्छे से वॉश करके और उसके बाद पानी में डुबा कर रख देंगे। ये आपको ओवरनाइट के लिए रखना है ताकि जो सीड्स है वो अपना जो बहुत ही ब्यूटीफुल न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो पानी में रिलीज कर सके।
इसीलिए ओवरनाइट इसको जब आप रख देंगे, नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप देखेंगे कि जो पानी है वो काफ़ी ज़्यादा गोल्डन कलर का हो चुका है, येलो स्टोन में आ चुका है। इसी पानी को आप एक पैन में ले लेंगे along with the fenugreek seeds और इसमें आपको अप्रॉक्सीमेटली एक से डेढ़ कटोरी और पानी लेना है। मैंने कटोरी में सोक किया था, आप ग्लास में सोक कर सकते हैं जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। और इसको आप बिल्कुल सिम पर अच्छे से you know infuse होने देंगे, बॉईल होने देंगे, whatever it is. Approximately five to ten minutes के लिए आप इसको धीमी आंच पर अच्छे से सिम होने देंगे ताकि पानी में सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स इसके रिलीज हो जाएं। After ten to fifteen minutes, five to ten to fifteen कितना भी हो सकता है, इसके बाद आप अपनी फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के लिए रहने देंगे। जब ये ठंडा हो जाए इसके बाद आप एक हैंड ब्लेंडर की हेल्प से या जो भी आपके पास है कुछ, इसको मथना है एक तरीके से, थोड़ा सा ब्लेंड करना है कि पानी में जो अच्छे से बॉइल्ड fenugreek सीड्स हैं उनका रस भी थोड़ा-थोड़ा चला जाए। तो मैंने धीरे-धीरे हैंड ब्लेंडर की हेल्प से हल्का-हल्का इसको चर्न किया ताकि जो पानी है उसमें बहुत अच्छे से ये सारा का सारा fenugreek सीड्स का रस चला जाए। अच्छे से मथने के बाद जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं, इसके बाद मैंने इसे छानकर अलग से एक बोल में ले लिया। fenugreek यानी कि मेथी दाना, इसके बारे में I really think कि मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है कि ये कितना पोटेंट इंग्रेडिएंट है आपके बालों के लिए, जो कि मात्र एक बार के एप्लीकेशन में आपके hair fall को रोक सकता है। आप मुझ पर विश्वास मत कीजिए, किसी पर विश्वास मत कीजिए, प्लीज़ गो एंड स्टडी कि fenugreek सीड्स यानी कि मेथी दाना में लौह पदार्थ कितना होता है, यानी कि आयरन की कंसिस्टेंसी कितनी होती है। आप हैरान रह जाएंगे कि इसका जो लौह धातु का पदार्थ इसके अंदर है, जो कंसिस्टेंसी है लोहे की, दैट्स अनदर लेवल। और ये आपके बालों को जो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है वो एक एप्लीकेशन में ही आपके स्कैल्प की जो स्किन है उसको टाइटन कर देती है और हेयर फॉलिकल्स को बाहर नहीं आने देती है। ये मैं बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ, मेरी बातों पर बिल्कुल विश्वास मत कीजिए, ट्राई कीजिए and check it out for yourself कि क्या ऐसा हुआ या नहीं हुआ। यही कारण होता है कि fenugreek के एप्लीकेशन से कई बार लोगों को अपनी स्किन थोड़ी सी टाइट, स्टिफ महसूस होती है, क्योंकि ऑब्वियसली इसके एप्लीकेशन से स्टिफ होती है, लेकिन क्योंकि स्टिफ हो जाती है तो फिर खुजली होती है या फिर डैंड्रफ हो जाता है। दूसरा इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है विटामिन ई ऑयल का। यहाँ पर मैंने तीन कैप्सूल्स का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप इसको अप्रॉक्सीमेटली एक चम्मच जितना इसमें इन्फ्यूज़ कर सकते हैं, absolutely no problem. Vitamin E के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप जाकर इसको चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर मैंने विस्तार में आपको बताया है कि विटामिन ई ऑयल आपके स्कैल्प की हेल्थ के लिए, आपके बालों की शाफ्ट के लिए, आपके हेयर फॉलिकल के लिए हर प्रकार से कितना पावरफुल और कितना पोटेंट है। मैं, आप यकीन मानिए, मैं दोबारा से विटामिन ई के ऊपर एक पूरी की पूरी वीडियो बोल सकती हूँ कि ये कितना पावरफुल है आपके बालों के लिए। आपकी hair growth रुकी हुई है, आपका hair fall सबसाइड करना चाहते हैं, शाइन चाहते हैं, लस्टर चाहते हैं, ग्लॉस चाहते हैं, आपके हेयर शाफ्ट्स को रिपेयर करना चाहते हैं, स्प्लिट एंड्स की इशू आपको हो रही है, कुछ भी हो, इसमें vitamin E oil could be just the hero ingredient जो आपको हेल्प कर सकता है। तो अगर विस्तार में सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो को डेफिनेटली चेकआउट कीजिए, अदरवाइज यू कैन बिलीव और उसके बाद देखिए क्या मैजिक यहाँ पर आपके साथ होता है। दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद आप एक कंटेनर में इसको स्टोर कर लेंगे, जो कि एक पंप बॉटल हो सकती है या फिर एक स्क्वीज बॉटल हो सकती है, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं। ईजी टू यूज़ होना चाहिए, अदरवाइज ऑब्वियसली वो पड़ा ही रह जाता है डीआईवाई और कभी यूज़ नहीं हो पाता है। तो एक अच्छी बॉटल में इसको स्टोर कीजिए और इसका एप्लीकेशन अभी मैं आपको पोस्ट बताती हूँ कि कैसे करना है। लेकिन ये जो आपने जब, अ, पूरा का पूरा छाना था fenugreek का ब्यूटीफुल सा कंटेंट, ये जो एक्स्ट्रा, अ, बचा था आपके पास मटेरियल, इसको अब आप अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। जी हाँ, थोड़ी सी मेहनत है क्योंकि थोड़ा-थोड़ा करके आप पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड करके एक बहुत ही खूबसूरत सा चिकना सा बिल्कुल आटे जैसा आपका वो पेस्ट बन जाएगा। और इसका एप्लीकेशन आपको अपने बालों के लिए करना है। That is the second step. आप फर्स्ट सेकंड कैसे भी इंटरचेंज कर सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। लेकिन ये जो आपका पेस्ट बना है ये सिर्फ fenugreek सीड्स है और कुछ है ही नहीं, मैंने तो और कुछ डाला ही नहीं। लेकिन ये जब आप अपने बालों में अप्लाई करेंगे तो नंबर वन, अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिनके बाल बहुत लंबे हैं तो इसके ग्रैन्यूल्स आपके बालों में अटक सकते हैं और परेशान कर सकते हैं। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, जब मैं इसके वॉश के बारे में बताऊंगी तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। नंबर टू, अगर आप कोई बॉय हैं तब तो कोई टेंशन ही नहीं है, बस लीजिए इस पेस्ट को और अच्छे से पूरे स्कैल्प पर, पूरे के पूरी लेंथ पर, लेंथ तो कितनी इतनी सी होती है आपकी, बट स्टिल अच्छे से पूरे बालों में अच्छे से लगा लीजिए और उसके बाद आप शावर कैप पहन लीजिए ताकि ये अकड़े नहीं, स्टिफ ना हो जाए और धोने में बहुत आसानी हो। अच्छे से अपने बालों को कवर करके 15 से 20 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा आप 40 मिनट के लिए रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और इसके बाद आप इसको नॉर्मली वॉश ऑफ करेंगे। To all the ladies out there, length पर अगर आप चाहते हैं शाइन तो अप्लाई कीजिए, अदरवाइज सिर्फ और सिर्फ अपने स्कैल्प पर लगाकर रहने दीजिए। इसके बाद आप जब धोने जाएंगे, please listen to me very very carefully कि सबसे पहले आप इसको ही वॉश ऑफ करेंगे। सिर्फ इसको अच्छे से आप, अ, जैसे भी वॉश ऑफ करते हैं पानी डाल के धीरे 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 इसको ही वॉश ऑफ कीजिए। fenugreek अपने आप में एक शैम्पू ही होता है। जी हाँ, जब ग्राइंड किया था देखा था झाग बनने लग गया था, तो ये शैम्पू ही होता है, लेकिन क्योंकि इसको वॉश ऑफ करना थोड़ा सा टीडियस होता है इसीलिए हम नहीं यूज़ कर पाते हैं। लेकिन जब आप रेमेडी कर रहे हैं तो अच्छे से अपने स्कैल्प को मसाज कीजिए, लेंस को मसाज कीजिए and take it off completely. सबसे पहले इसको वॉश ऑफ कर लीजिए, उसके बाद शैम्पू कीजिए। You get me?
अच्छे से जब आप शैम्पू करेंगे इसको हटाने के बाद तो एक बार में पूरा का पूरा स्कैल्प क्लीन हो जाएगा, पूरे के पूरे शाफ्ट्स क्लीन हो जाएंगे और आपके बाल बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। बालों को अच्छे से शैम्पू कर लेने के बाद आपके बाल इतने सॉफ्ट एंड शाइनियर हो जाएंगे कि आप डेफिनेटली वापस आके लिखेंगे कि भाई वाह, मैजिक हो गया। To all the ladies out there, अगर आपके बालों में थोड़े बहुत ग्रैन्यूल्स रह जाते हैं तो पैनिक मत कीजिएगा। जब आपके बाल सूख जाएं या जब गीले हैं तो ब्रॉड टूथ कोम लेके धीरे धीरे सुलझा सकते हैं और बालों को सूखने दीजिए। जब वो सूख जाएंगे उसके बाद एक कंघी आप करेंगे और सारे के सारे ग्रैन्यूल्स झड़ जाएंगे। घर में मत कीजिएगा ऑब्वियसली, घर के बाहर बालकनी में कीजिएगा, आसानी से हट जाते हैं और कोई परेशानी नहीं होती। It's very simple, you just have to be mentally prepared. अगर दिमाग से प्रिपेयर्ड रहेंगे तो ये सारी परेशानी आपको ऑलरेडी पता होगा, अच्छा ये तो दिख रहा है, इट्स ओके, बोला था प्रेरणा ने ऐसा होगा तो होगा। और उसके बाद जब आप करेंगे तो कोई पैनिक करने की आवश्यकता नहीं है। अब शैम्पू भी कर लिया, बाल भी सॉफ्ट हो गए, अब क्या, अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिनके बालों में हल्की सी इचिंग होती है, स्कैल्प थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं फील हो रहा है, तो आप थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेंगे, जो भी आप यूज़ करते हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लांट बेस्ड के लिए कंफर्टेबल है तो वो यूज़ कर सकते हैं, नो वरीज। और अपनी स्कैल्प पर हल्का हल्का लगा लीजिए, कोई इचिंग नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी और आपका स्कैल्प भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टर फील करेगा। बाल तो ऑलरेडी सॉफ्ट हो रखे होंगे पर स्कैल्प भी काफ़ी अच्छा आपको लगेगा। अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है या आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप हल्का सा, अ, कोकोनट ऑयल या कोई और ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। चिपचिपा होगा, ऑफिस जाना है, अब थोड़ा सा तो आपको करना ही पड़ेगा ना, बाल भी बढ़ाने हैं, hair fall भी रोकना है, फैशन भी करना है, तो कहीं पे तो कॉम्प्रोमाइज़ होगा। अब आप डिसाइड कीजिए कहाँ कहाँ पर आप इसको यूटिलाइज करने वाले हैं। प्रेरणा, वीडियो के शुरुआत में एक हेयर सीरम बनाया था, उसका क्या जी कर रहे हैं, उसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आपने हेयर मास्क का एप्लीकेशन कर लिया, ये जो हेयर सीरम बनकर रेडी हुआ था इसको आप अच्छे से शेक करेंगे और इसका एप्लीकेशन आप हफ्ते में दो बार करेंगे जब आप कंफर्टेबल हैं। क्या ये ऑयली है? देखिए इसमें विटामिन ई ऑयल ज़रूर है लेकिन ये ऑयली नहीं है, इसीलिए आप थोड़ा सा अपने हाथों में एज अ सीरम लेंगे और अपनी roots पर हल्का हल्का लगा लेंगे। जब ये सूखेगा तो आपके बाल बिल्कुल वैसे ही नॉर्मली हो जाएंगे। इनफैक्ट जो लोग मतलब चैलेंज एक्सेप्ट कर रहे हैं और इसको चैलेंज की तरह ही करने वाले हैं, तो आप किसी पोर्शन में इसको लगाइए और किसी पोर्शन में मत लगाइए और डिफरेंस खुद देख लीजिएगा कि क्या गजब का डिफरेंस है आपके बालों में दिखाता है। जहां ये लगा होगा वहां आपके बाल शाइन करेंगे और जहां नहीं लगा होगा वहां अगर अच्छे हैं तो ऑब्वियसली शाइन करेंगे, लेकिन उतने ज़्यादा नहीं करेंगे जितने इससे करते हैं। So it's like really beautiful serum for your hair.
तो अगर आप कर सकते हैं तो सीरम की तरह लगा लीजिए अपनी लेंथ पे, नहीं लगाना चाहते हैं लेंथ पे तो कम्प्लीटली मिस भी कर सकते हैं। सिर्फ अपने स्कैल्प के लिए लगाइए। हम यहाँ hair fall और hair growth को टारगेट कर रहे हैं, तो सिर्फ स्कैल्प का एप्लीकेशन इज़ एब्सोल्युटली फाइन, कोई परेशानी एज सच आपको नहीं होगी। तो मास्क भी काफ़ी पावरफुल था, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले। हेयर सीरम भी काफ़ी अमेजिंग था, बाल काफ़ी सॉफ्ट हो गए और hair fall में भी हेल्प मिल रही है। अब इस्तेमाल कैसे करना है? जब भी आप एप्लीकेशन करना चाहें, एक वीक में एक बार फॉर एग्जांपल आपने हेड वॉश से पहले ये जो मास्क है, जो पेस्ट आपने बनाया था, इसका एप्लीकेशन आपने कर लिया। इसके बाद जब आप नेक्स्ट वॉश करेंगे, जब भी आपका नेक्स्ट हेयर वॉश ड्यू है, प्लीज़ हफ्ते में दो बार मिनिमम करना ही करना है। कई बार hair fall की वजह से डर के हम बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं, हफ्ते में एक ही बार करते हैं, वो मत कीजिएगा। तो दो बार तो मिनिमम आपको करना है। इसके बाद जब आप सेकेंड वॉश करेंगे तो आप हेड वॉश से पहले इसी सीरम का इस्तेमाल अपने बालों में अच्छे से करेंगे, जेनरस अमाउंट में करेंगे। लेंस पे ना भी करें तो स्कैल्प पर करके एक से डेढ़ घंटा अपने बालों में रहने देंगे और उसके बाद हेड वॉश कर लेंगे। अगर आप कोई ऐसे जन है जो fenugreek के लिए कंफर्टेबल है तो इसका ओवरनाइट एप्लीकेशन भी आप अपने बालों में कर सकते हैं और नेक्स्ट डे हेयर वॉश कर सकते हैं। You get it? हफ्ते में एक बार तो मास्क करना ही करना है। अगर सेकेंड टाइम कर रहे हैं तो हेयर सीरम ओनली, ओवरनाइट तो ओवरनाइट, अदरवाइज दो तीन घंटे पहले will also. Now hair mask and hair serum storage कैसे की जाए? देखिए मैंने आपसे कहा fenugreek के अंदर बहुत सारा आयरन कंटेंट होता है और जिसमें भी आयरन कंटेंट होता है वो बहुत जल्दी काला होने लगता है और फिर हमें लगता है कि अरे ख़राब हो गया, यूज़ नहीं कर सकते। So the best way is, वैसे तो सर्दियाँ आ रही हैं, आप बाहर भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन अगर रेफ्रिजरेट कर सकें तो आप इसको रेफ्रिजरेट करके रख लीजिए, अगले हफ्ते के लिए भी आपका बनकर रेडी हो चुका है। और जो सीरम है वो तो आप बाहर भी रखेंगे तो चल जाएगा क्योंकि उसमें विटामिन ई ऑयल ऑलरेडी है, लेकिन उसको भी अगर आप थोड़ा डाइसी हैं कि बहुत गर्मी होती है, पोल्यूशन ज़्यादा है, you know whatever it is, तो उसको भी आप रेफ्रिजरेट करके रख सकते हैं। जल्दी जल्दी इस्तेमाल कीजिए, स्टोर करने की आवश्यकता नहीं है और उसके बाद फ्रेश अपने लिए नया बैच बनाते रहिए। सो माय ब्यूटीफुल पीपल, कैसी लगी प्रस्तुति नीचे लिखकर अवश्य बताइएगा। मैं आप सभी के कमेंट्स का वेट करने वाली हूँ। अगर चैनल पर नए हैं तो मैजिक तो आपको दिख ही चुका होगा और इस परिवार से जुड़ने के लिए तरीका भी आपको याद होगा। नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में बेल आइकन है, उसे भी क्लिक कर दीजिए। It's important for all of us कि आप यहाँ पर टाइमली आएँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो नीचे लिखकर तो आप मुझे बताएंगे ही, लेकिन लाइक करना कोई नहीं भूलेगा। It's very important. Thank you so very much to my entire family, आप सभी के बहुत सारे प्यार और सपोर्ट के लिए। मैं आप सभी के लिए ऐसे ही कमाल के कंटेंट लेकर आती रहूँगी और भी बहुत सारे नए नए सरप्राइजेस लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.